नमस्कार, मैं डॉक्टर मानव जैन, सह आचार्य इतिहास विभाग एसपीसी राजकीय महाविद्यालय अजमेर। आज हम B.A.PART थर्ड का द्वितीय प्रश्न पत्र विश्व इतिहास देखेंगे और विश्व इतिहास में हम औद्योगिक क्रांति के बारे में चर्चा करेंगे। इसमें हम विशेष रूप से कुछ प्रश्नों का उत्तर चाहेंगे कि औद्योगिक क्रांति से आप क्या समझते हैं, इसके क्या कारण थे, ये क्रांति इंग्लैंड में ही क्यों हुई और औद्योगिक क्रांति का अर्थ किस इस प्रकार है। औद्योगिक क्रांति से हमारा तात्पर्य आर्थिक श्रृंखलाओं के उन महान परिवर्तनों से है जो यंत्रों के आविष्कार और यांत्रिक संचालन शक्ति के आविष्कार से प्रकट होती है और इस महान परिवर्तन के फलस्वरूप 18वीं व 19वीं सदी में यूरोप के समाज की काया पलट हो गई। क्रांति शब्द कुछ सीमा तक भ्रामक है क्योंकि इसमें वह ध्वनि निकलती है कि आर्थिक परिवर्तन एकाएक व शीघ्रता से हुए, परंतु वस्तु स्थिति यह है कि आर्थिक परिवर्तन न तो अकस्मात हुए न ही शीघ्रता से हुए। इस क्रांति को गति देने के लिए जनसाधारण की दृष्टि में कई वर्ष लगे। आर्थिक क्रांति क्षेत्र में इसे क्रांति की संज्ञा इसलिए दी जाती है कि धन उत्पादन के साधनों में इसके परिणाम स्वरूप जो परिवर्तन हुए वे गंभीर, महत्वपूर्ण, व्यापक और अति क्रांतिकारी थे। इतिहासकार डेविस ने क्रांति का अर्थ स्पष्ट करते हुए लिखा है कि औद्योगिक क्रांति से आशय उन परिवर्तनों से है जिन्हें ये जिन्होंने ये संभव कर दिया कि मनुष्य उत्पादन के प्राचीन साधनों को त्याग कर विशाल पैमाने पर विशाल कारखानों से वस्तुओं का उत्पादन कर सके। औद्योगिक क्रांति के कुछ कारण प्रमुख इस प्रकार से हैं कि जनसंख्या के में वृद्धि। 18वीं शताब्दी के उत्तरार्ध तक यूरोप के देशों में आशातीत जनसंख्या में वृद्धि हुई। जनसंख्या की वृद्धि के साथ जनसाधारण को दैनिक जीवन की आवश्यकताओं में भी वृद्धि दिनों दिन होती जा रही थी। ऐसी परिस्थिति में लघु व कुटीर उद्योगों के माध्यम से उत्पादित सामान जनसाधारण के लिए पूर्ति नहीं कर रहा था। इस कारण वैज्ञानिक ऐसे साधनों की खोज करने लगे जिससे कि उत्पादन में वृद्धि हो सके और इसी अभिलाषा से औद्योगिक क्रांति का सूत्रपात हुआ। दूसरा है जीवन स्तर का उन्नत होना। आज के समाज में मानव की दैनिक आवश्यकताओं की वृद्धि के प्रयोजन उसके जीवन स्तर के उन्नत होने से लिया जाता है। वे अब मोटे खुरदरे वस्त्र धारण न करके मुलायम और अच्छे रंगों से रंगे हुए वस्त्र धारण करना चाहता है। बढ़िया मोबाइल, बढ़िया लग्जरी वस्तुओं का उपयोग करना चाहता है। उन वस्तुओं का इस प्रकार का रूपांतरण मशीनों के माध्यम से ही हो सकता था इस कारण अब लघु उद्योगों के स्थान पर मशीनें आने लगी। इन मशीनों से उत्पादन में वृद्धि हुई तथा वस्तुओं के नवीनीकरण का भी जो कार्य है वह प्रारंभ हुआ। तीसरा प्रमुख कारण है औद्योगिक क्रांति का यूरोप में समाजवाद का प्रबल होना, साम्राज्यवाद का प्रबल होना। फ्रांस की राज्य क्रांति ने समस्त यूरोप में राष्ट्रवाद के को प्रबल बना दिया। राष्ट्रवाद के प्रभाव से यूरोप के देशों में राष्ट्रीयता की भावना प्रबल हिलोरे लेने लगी और उन्हें, उन्होंने आसपास व दूर के निर्बल देशों को अपनी साम्राज्यवादी सुधा का ग्रास बनाना प्रारंभ कर दिया। इस साम्राज्यवाद के प्रसार का परिणाम यह निकला कि शक्तिशाली देशों को अपने पराधीन देशों से कच्चा माल पर्याप्त मात्रा में सुगमता से उपलब्ध होने लगा। इसके साथ ही यूरोप के शक्तिशाली एवं विकसित देशों को अपना उत्पादित सामान अपने ही उपनिवेशों में खपाने का अवसर मिल गया। चौथा है व्यापारिक क्रांति। व्यापारिक क्रांति का प्रारंभ औद्योगिक क्रांति से पूर्व हो गया था। इंग्लैंड, भारत में इंग्लैंड व फ्रांस की व्यापारिक कंपनियाँ स्थापित हो चुकी थी। यूरोप के देश सोलहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध से ही उपनिवेशीय व्यापार में व्यस्त थे, परंतु उपनिवेशीय व्यापार की सफलता के लिए वस्तुओं का अधिक उत्पादन आवश्यक था। अतः व्यापारिक क्रांति ने औद्योगिक क्रांति को प्रेरणा प्रदान करी। बच्चों, नेक्स्ट है यातायात के साधनों का विकास। आंतरिक व्यापार के विकास हेतु पक्की सड़कों का निर्माण आरंभ हो गया, परंतु कुतुबनुमा के आविष्कार के उपरांत पुर्तगाल व स्पेन समुद्री मार्गों की खोज में जुट गए। समुद्री मार्ग के विकसित हो जाने पर व्यापार का क्षेत्र विस्तृत हो गया और व्यापार का क्षेत्र विकसित होने से अधिक उत्पादन आवश्यक हो गया। इस उत्पादन हेतु विशाल यंत्रों, मशीनों आदि का भी सहारा लिया गया। नेक्स्ट है शिक्षा के प्रसार और विस्तार। शिक्षा के प्रसार से जनसाधारण के ज्ञान में वृद्धि हुई। वे अब मध्यकाल की भांति अंधविश्वासी नहीं रहे। छापेखाने के आविष्कार ने शिक्षा के प्रसार और ज्ञान के रश्मियों के विकीर्ण महान सहयोग दिया। छापेखाने की सहायता से मुद्रित समाचारों के माध्यम से अन्य देशों के विषय में जानकारी सुगमता से होने लगी। इससे राष्ट्रीय भावना प्रबल हुई, अंतर्राष्ट्रीयता का मार्ग खुल गया। दूसरे देशों में भौगोलिक ज्ञान से वहाँ आयात करने वाले कच्चे माल की जानकारी मिली, वहाँ भेजे जाने वाले तैयार माल का भी क्षेत्र ज्ञात हुआ। इस प्रकार शिक्षा के प्रसार ने औद्योगिक क्रांति को सफल बनाने में अपूर्व सहयोग दिया। नेक्स्ट है शक्ति के साधन। लकड़ी की गर्मी से लोहा पिघलना अति दुष्कर कार्य था, परंतु जब लो कोयले की खानें खोदी जाने लगी तो पत्थर के कोयले की गर्मी से कच्चा लोहा गलाया जाने लगा और इससे निर्मित इस्पात से यंत्रों का निर्माण होने लगा। यंत्रों के निर्मित हो जाने यंत्रों के निर्मित हो जाने के पश्चात उनको चलाने की समस्या हुई। कोयले ने इस समस्या का समाधान कर दिया। कोयले की गर्मी को वाष्प शक्ति के द्वारा के रूप में प्रयुक्त किया जाने लगा तथा उससे यंत्र संचालित होने लगे। कोयले के अलावा आज तो शक्ति के अनेक साधन उपलब्ध है जिनकी सहायता से विशाल का यंत्र सुगमता से संचालित होते रहे हैं और औद्योगिक क्रांति प्रखर और विश्व व्यापक बन गई। व्यापारिक वर्ग यूरोप में यूरोप में आधुनिक युग के आरंभ होने, होते ही व्यापारिक वर्ग पनपने लगा। सामंतवाद के समाप्त हो जाने से व्यापारी वर्ग शक्तिशाली और महान शासकों के संरक्षण में पनपने लगा। अपने शासक के शक्तिशाली होने पर वे निसंकोच और निर्भीक होकर विदेशों में जाकर व्यापार करने लगे। व्यापारी वर्ग दिन दिन धनी होने लगा और वे अपने धन का से बड़े बड़े कारखानों की स्थापना करने लगा। उनके इस प्रयास का प्रतिफल यह निकला कि यूरोप में बड़े बड़े कारखाने स्थापित हो गए और कारखानों में उत्पादन दिनों दिन वृद्धि पाने लगा। इस प्रकार व्यापारी वर्ग ने अपने धन की सहायता से औद्योगिक क्रांति को विकसित करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। इति नमस्कार।